तो आप हम वैक्सीन की तरफदारी क्यों करते हैं? क्या आप लोग वैक्सीन के दलाल हो? देखो, कोई आदमी अब अपनी मातृ अपनी माता के साथ, मातृभूमि के साथ काम कर रहा है और अगर वो दलाली के लिए करता है तो ये बहुत घोर पाप है। तो अभी सीधा सीधा बात करते हैं, क्या बूस्टर लेना है या नहीं लेना है, बच्चों को वैक्सीन देना है या नहीं देना है। जिन लोगों को ओमिक्रॉन हुआ था और जिन्होंने टीके लिए हैं, जिन्होंने दो टीके लिए हैं, उनका ओमिक्रॉन के खिलाफ अस्पताल जाने का चांस सिक्सटी फीसद से कम था। तीन टीके लिए हैं, उनका इक्यासी फीसद से कम था। दो टीके लिए हैं और डेल्टा या ओमिक्रॉन या दोनों हुए थे, उनका अस्पताल जाने का चांस लगभग पचानवे फीसद कम है। तो अस्पताल जाने का चांस एक या दो फीसद ही है। फिर भी कुछ लोग अस्पताल जा सकते हैं और कुछ लोग जो कमज़ोर है। और सबसे हैरान हैरान करने वाली बात यह है कि कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनको खुद को पता नहीं और हमें पता नहीं वो कमज़ोर है, और वो लोग अचानक अचानक अस्पताल जा सकते हैं या दुर्भाग्यता से उनकी मौत भी हो सकती है। ये जो निर्बंध है ना, ये मास्क अभी केसेस बढ़े हैं इसलिए अभी क्या सब जगह पे मास्क वापस आए, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। एक डॉक्टर के लिए मास्क के ख़िलाफ़ बात करना बड़ा डिफ़िकल्ट है। मैं मास्क के ख़िलाफ़ नहीं कह रहा हूँ, जिसको पहनना है पहनो, मैं कह रहा हूँ उससे कुछ फ़ायदा नहीं है। कुछ स्टडी दिखाओ। मेरा डर क्या है कि अभी मास्क वापस लाए, फिर निर्बंध लाए। जो 1947 से भारत का सपना क्या है कि गरीबी हटाएंगे। अगर ये करके निर्बंध लाए और वापस ऐसा लॉकडाउन जैसा कर दिया ना, तो वो सपना पूरा हो जाएगा। जब गरीबी नहीं बचेंगे तो गरीबी हट ही जाएगी ना, कहाँ रहेगी गरीबी? गरीबी सब लोग मर गए तो। तो अभी कुछ निर्बंध वगैरह लाना नहीं है, जैसी लाइफ है वैसे चालू रखो, पूरी तरह से चालू रखो, कुछ बंद मत करो। थोड़े बहुत लोग जो अस्पताल जा रहे हैं उनको रोक सकते हैं। दोस्त की हैसियत से कह रहे हो, बूस्टर ले लो, बच्चों का टीका दे दो, ये दवाई लाने की कोशिश करो, कोविशील्ड कोवैक्सीन का डोज एडजस्ट करके देखो अक्टूबर में और एक बूस्टर लेना है क्या या नहीं लेना है, और बाकी जैसा है वैसा चालू रखो। वैक्सीन अभी भी आपको सीरियस डिसीज से बचाते हैं। तो दूसरा जो बूस्टर है, मतलब चौथा डोज अमेरिका में दे रहे हैं, मैंने वो नहीं लिया है और मैं उसके खिलाफ हूँ, क्योंकि मैं कह रहा था कि वैक्सीन का फॉर्मूला बदलना चाहिए। ये इतना तेज़ी से बदल रहा है वायरस कि जब तक हम वो वैक्सीन मार्केट में लाएंगे तब तक तो बदला चुका होगा। तो इसके लिए दो चीज़ें कर सकते हैं, एक तो वैक्सीन लेना ही नहीं है, फ्यूचर में शायद ऐसा करेंगे, लेकिन वैक्सीन सीरियस डिसीज़ के खिलाफ बहुत अच्छा तरह से बचाती है टी सेल को एक्टिवेट करके। तो इसके ऊपर एक ही सॉल्यूशन है और वो है ह्यूमन स्टडीज़ किए बगैर लैब में फार्मूला एडजस्ट करके ओमिक्रॉन इतना ओमिक्रॉन के सब वेरिएंट बदलने के पहले ही उसका वो वैक्सीन मार्केट में लाने का। ह्यूमन ट्रायल के बिना वैक्सीन, क्या आप फार्मा के एजेंट हो? अरे भाई ऐसा होता है। फ्लू का वैक्सीन हम लोग सदियों से ले रहे हैं, हर साल ले रहे हैं, उसका हर साल का जो फार्मूला बदलते हैं उसका कोई ह्यूमन ट्रायल नहीं होता, सिर्फ लैब में बदलते हैं। ऐसा ही ट्रायल करके हर दो साल में शायद बूस्टर लेना पड़ेगा। शायद कुछ समय ऐसा आएगा कि बाद में हम कहेंगे कि इतना मामूली हो चुका है कि वैक्सीन का भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अभी वो समय आया नहीं है। ये मॉडर्ना फॉरेन वैक्सीन है, मैं उसके बारे में कुछ नहीं कह रहा हूँ। कोवैक्सीन बहुत अच्छी है, कोविशील्ड बहुत अच्छी है, पाँच छः महीना है अभी अपने पास। अगर हमको उसका भी फार्मूला बदलना है अक्टूबर तक तो वो बदलना चाहिए। तो मैं वैद्यकीय मशवरा मशवरा नहीं दे रहा हूँ, दोस्त की हैसियत से कह रहा हूँ।